पांडादा के सभी वैपारी प्रतिष्ठान दिन मंगलवार 23 जून रत यात्रा परवग में अपने अपने दुकानों को दुकानदारों ने बंद रखने का निर्णे लिया लगातार बढ़ रह संक्रमितों के आकड़ों को देखते वे ग्राम वा छेत्र को सुरक्षित रखने इस वर्स रत यात्रा उत्सव अपने अपने घर में रहकर मनाएं आओ समस्त देश्वासी मिलकर भगवान स्री जगननाच जी बलदाओ जी सुभदरा जी से प्रातना करें सभी जुओं की मंगल कामनाओं के लिए कोरोना जैसी महामारी से मुक्ती दिलाएं इस वर्स पाड़ा दाह रत यात्रा मेला इस्थगित दुकान खुले रहने से भीड बढ़ेगी कोरोना वाइरस संक्रमन से बचने के लिए व्यपारी संग वजन प्रतिनिधी और समस्त गामवासी आपस में चर्चा कर सर्व सहमती से निर्ने लिया गया पाड़ा दाह के पुजा अर्चना परिक्रमा संपन्न होगी भगवान स्री जगनात जी बलदाओ जी सुभदर जी मंदीर में विराजमान होंगे और भगवान के दर्सन के लिए भक्तों को सासन के आदेश अनुसा सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करती हुए चहरे में मास्क, स्कार्फ वर र मेश्वर सिना की रिपोर्ट यहां पर ना लगाएं में यही उन से भी निवेदन है कि वो लोग भी अपनी बुकान ना लगाएं लब पाड़ादा का वैपारी भाई आपका शुब नाम कौन से कहां से हैं आप डेली यहां सबजी लेके आते हैं सुनने को मिल रहा है कि यहां रथ यात्रा के दिन पाड लाग रहेगा है मतलब आपके कहने के मतलब यह हैं कि रथ यात्रा के दिन पाड़ा पूरा बंद रहेंगे पूरा वैपारी बंद कर रहें यहां दुकान बंद है तो आप लोगों का भी इसमें शहे हो गया है आपका शुब नाम कालू राम रजक काउन से कहां से पाड़ा लाटरा के बारे भी कुछ जानकारी दिना चाहेंगी घी बताइए हमारे जाओं पाणनादा में हर वर्ष मेला लगता है लाट और जगेनाजी का उसमें हम सभी यह प्यारी लोग एकतित हो करके लिए नहीं लिए हैं कि इस वर्ष मेला नहीं लगना है दूपान लगना है